नमस्कार दोस्तों सभी को राम राम गुड मॉर्निंग जो भी आप जिस रूप में देखना चाहिए स्कूल मेनेजमेट की हम चर्चा कर रहे थे और उसमें जो ग्रूप A का पेपर था पुचेए तो उनके हम सवी देखेंगे और ये भी देखेंगे की अपन जो पढ़ रहे हैं क्या उसी से समंदित प्रसंद थे क्योंकि कहींऑ को या डाउट रहता है कि हम जो पढ़ रहे हैं इतना सफिस्चिंट है क्या तो ये सारा कुछ बरम जो आपका रहता है वो भी निकल जाएगा प्रिवियस क्वेस्टन ही हमें बताते हैं कि अपन को इस टोपिक में कितना जो है वो टाइम देना है और कितना और इसे गहराई से बढ़ना है स्कूल मेनेजमेंट फर्स्ट पेपर का एक एसा फोर्सन है जिसको आप कम समय में बहतरीन बना सकते हैं और मैं तो यह कहूंगा कि जब भी आप फर्स्ट ग्रेट के फर्स्ट पेपर की त्यारी कर रहे हैं सबसे पहले इसके नोट्स बनाईए इससे बहतर आपके लिए कुछ भी नहीं होगा दस प्रस्ट का एक मेंटर रहता है जो आपको सबसे ज़्यादा कम समय में वो जो है वो आउटपूट लाके देगा तो आज ग्रूप B के पेपर में जो एजुकेशनल मेनेजमेंट से जो प्रस्ट पुछे गए थे उनकी हम तरचा कर लेते हैं जो यूनिट है उसमें जो बैसिक फंडामेंटल जो रहता है जो बैसिक प्रस्ट भूमी है एजुकेशनल मेनेजमेंट की वो है दूसरे में scenario वाला force न है जिसमें हमने लगबग complete कर लिया है एक point रहा है आपका समगर शिक्षिया भियान गर आज से ही आप notes बना रहे हैं तो हमारी playlist update form में मैंने डालर की है आप one by one वीडियो को देख के बना सकते हैं तो और last जो unit है उसमें आपके RT है जिससे दो प्रस्ण तो पूचे जाते हैं दो कई बार एक कई बार तीन तक questions चले जाते हैं तो आईए discuss करें पहला प्रस्ण सबसे जो पहला प्रस्ण पूचा गया था इसमें कि सेक्सिक परबंदन के कार्यों में समलित है पिसला पेपर आपने नहीं हाल किया है तो जरूर हाल करना वह आपको मिल जाएगा तो उसमें भी प्रस्ण था सेक्सिक परबंदन के कार्यों में से तो सेक्सिक परबंदन के कार्यों में से बहुत important है एक question definitely आता है जो first unit है उसमें एक प्रस्ण leadership का एक सेक्सिक परबंदन के कार्यों में से और एक कहीं से भी जो आपके syllabus में बिंदू है विशेष ताई है या कोई और प्रस्ण जो है वो देखने को मिलता है तीन प्रस्ण तो यहां से definitely आती है बड़े इंपोर्टेंट है इसमें लुत्तर गुलिक का कार्यों में ने हल करवाया था आपके एंद्री फ्योल का प्रस्ण था वो में ने करवाया था तो देखिए यहां तो किसी वेक्ति का particular नाम नहीं दे रहेगा तो आपनको जो सबसे important सीजे है जो हमने पढ़ा है उससी से related हम बनाएंगे जैसे देखिए बज़ट निर्मान यह तो आप सब लोगों ने पढ़ा होगा बज़ट निर्मान जो लुत्र गुलिक वाला है उसमें बिल्कुल जो है वो आता है निर्ने भी है नियंद्रन भी है कंट्रोल भी है और आलेखन आलेखन रिकोर्ड भी बिल्कुल सही है तो यह सारे ही जो है वो सेक्सिक परबंदन की कारियों में समलीत है इसका मतलब A, B, C और D यह चारों बिल्कुल सही है अपने इस यूनिट को करेंगे इस वोसन को भी जो फेस्ट यूनिट है तो नस सिकन्ड है पहले हम सेकींड यूनिट को आपको करवा रहे है इस यूनिट में शेक्सिक परबंदन से जितने भी महत्वापून तथये बन सकती है देखिए इसके लिए special में बुक recommend करूं तो जो एमेड में बुक चलती है लोग परसासन और सेक्सिक प्रबंदन वो बुक जो ऑथेंटिक है ऑथेंटिक बुक है मेरे पास पड़ी है और वो बुक यह दिया आपके पास है तो जुरूर पड़ीगा क्योंकि उसमें एजटिक जो पॉइंट रहते हैं वो एक्जाम में पुचे जाती है अथेंटिक बुग आपको सब लगों बता है बीए डामेड में जो किता भी चलती है वहां से ज्यादा तर वहां से बनते हैं बाकि कोई से भी गाइड से कर सकते हो क्योंकि चोटा पॉर्सन है सब चीजे जो है हर क्योंकि आपको मिल जाते हैं क्योंकि वहीं से कोपी पैस्ट होता रहते हैं तो सेक्सिक प्रबंदन के कारियों में कैके समलीत है बजट निर्मान आलेखन निर्ने निंदन फिर से यह प्रसंद रिपीट हो तो थोड़ा सा इस पे गोर करने वाली पात रहें अगला प्रजाना नित्रिक दूसरा है ओपचारिक मात्रह तीसरा है सिक्सन अधिकम प्रकृया में शुधार लाना चोटा है अपका संपूण सेक्सिक सरचना का विकास कई बार कि होता है कि होता है कि अपनको कुछ चीजए समझ में नहीं आते और ओप्शन जो होते हैं वो हिंट् और एक पॉइंट देखो अलग ही दिख रहा है आपको उपचारिक मातर और यहां देखो मित्री पुन और प्रजात अंत्री अब आप कहेंगे कि यह सब्द लाए कहां से जब मेट गया बुक देखेंगे ना उसमें इस सब्द को बहुत ज़्यादा हाइलाइट कर रहा है कम स सोचते रहते हैं कि मेट्री पुन क्या चीज़ है प्रजात अंत्री जब आप इस चीज़ को पढ़ोगे सेक्सिक प्रबंदन की जो विशेशता है उनको पढ़ोगे तो आपके सारे आपके सामने सारी चीज़े खुल के आएंगे और यहां उपचारिक मातर यह अलग है यह पूरी करना यह नहीं होगा यह तो अलग चीज़ होगी करनी है तो फिर सुधार काईगा करना कैसे तो हम डवलप करेंगे सारी जीज़े और तीसरा प्रसन भी आपके जो फैस्ट उनिट है उसमें से और इसमें भी आपके लिडरिशीव वाला जो पॉर्सन डाल रहा है नि लिए प्रज्य अत्रिक नेत्रितवत की विसेस्ता नहीं है डेमोकरेटिक आपकी लिडरिशीप उसकी विशेस्ता नहीं है पहले तो यह नेतर्थ्वा सब्द्द आपको मेनेज्मेंट में कई जगह मुलेगा आप यह समझेने पा थे पर यह समझें से जोड़के आप अप कोई की नहीं होता है किवेज दिए बाइग सबस्क्राइब देन काम कर रहे हैं। चरहे ब्हुत डंक चाहीं लेए परॉफिट के लिए काम करें उस इसा नहीं होना है। तरहे बहुत क्लसुन लिए अच्छा देब हैं। और इससे गारा हुलेद सब्सक्राइभ करना भूरूरी है और आप लोग कहते हैं कि काम बहु करना ज़रूरी होता है होता है कि किए बार अपन जो निर्णे लेते हैं वो खिसी एक पक्स को सबसुनेवे में से आप इसा निर्णे हो जो मतलब सथिसा में हो क्या दीया और शास निज़े विषवास derived तो इससे क्या होगा बिल्कुल होगा तो यह नहीं होना चाहिए एक अच्छा लिडर्स्टीप वही है जो सुने सब की सुने सब की लेकिन करे उसमें से जो सही एक तथ्यात्म की जो उत्तर करेता है उस पर जाए और उसके बाद उकाम के इसमें देखे प्रजादान्तिक नेत और फिर वो नेतर्त्व हैं निग्याए जसेक्सिंदतेशिक और देखलें थे दूसरा देखिए पर्जातान्तिक नेता एप्रतिक सलाव और स्वें के उधार Ó प्रस्तूत के निडियों को निस्पादित कर कारी को सुनकी करते बिल्कुल सब्सारफ्स लागा मतलब क्या है ca सुने HERE SAB की लेकिन करें मन की डायरेक्ट आप किसी एक वक्स को जानके उस पे विच्वास नहीं करना है यह होती है स्वें के उधान प्रस्थूत कर निर्णियों को जो है उन्हें स्वाधित कर कारे को सुनेशित करते हैं एक उप्सन में यह डाल रहे है कि कि अन्य व्यक्तियों का कल्यान शक्त कर रहे है कि हम किसी दिफ्ल कर रहे हैं दूसरों को अच्छा दिखे यह नोर्मल वे में हम आपको बता रहें कि डेमोक्रेटिक जो आपका लेडरसीव है यह आपकी नेतर वाला पॉइंट डाल रहा है उसको हम बहुत अच्छे टिंग से बढ़ेंगे उसमें यह सारे चीज़ें डिसकर्स करेंगे और बहुत अच्छे से आपको समझेंगे यह त तीस्था प्रसन आपकी पूच्छा गया था जोत्रा प्रसन आप सब लगों पता है अब अपन जो चल्चा कर रहे हैं वो शनीरिय वाले फॉर्शन में और उसमें आपके जो राजस्तान की उदेपुर वाली जो से आर्एससी आर्टी तो उससे समंदी था कि राजस्तान र बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट है आपका रस्याटी उद्धिप्रवाली सेंस था मैं रूतरा समीति यह सारी चीज़ में करवा चुका हूं सही उत्र क्या था इसका ग्यारा नॉमंबर उनीस सो अठतर याद रखिए ग्यारा ग्यारा अठतर बहुत आसन प्रसंदा बागी कि इसके बारे में डिटेल यहां नहीं करेंगी सारी चीज़े करवा चुका हूं और राजस्तान की जो संग्ठ नात्मक विवस्ता है उसमें राजस्तान सरकार द्वारा कितने सदस्यों को नामित किया जाता है बहुत अच्छा प्रसंद है और मैंने आपको बोर्ड ऑफ से स्टेट इनिश्टिव फॉर क्वालिटी है जो कहसा नहीं एसाई क्यूई का बदला वर्व जिसमें वरतमान की तो पर देखें तो एफलन को भी सामिल के लिए सिसी है सिसीप है चाल्ट पेडगोजी है एक्टिविटी बेस लर्निंग इसको सामिल किया गया है तो यह आपक प्रभावी कारिक्रमों को लागू करके तैकनी की साहिता प्रदान करना जहां workflow आपरबाकर करनेומק क झीट एक्टिविटी मेंने कहा था गतिविद्ध की बात आए संवर्धन करने की बात आए तो वह हमारा पॉजिटिव आंसा रहेगा राज की पद्धाधिकारियों की बागिदारी को सुनिश्चित इम देख रहे करना यह इसका सहीवत्तर नहीं है एक्जाम में मिल सकते हैं जैसे यह पॉइंट उसमें हाइलाइट रूप में था कारिकरम की गतिवीदियों लागू करने में उनका किसमता प्रोग संवर्धन करना तो अथेंटिक के साथ चीज़ा बढ़ेंगे तो कॉंसेप्ट भी बिल्ड होगा और आप सही दिशा में बढ यहां बाइट होना यह रखा गया तो तो बिल्कुल यह उप्सन च्यार जो बिल्कुल सभी था लेकिन वर्तमान के संदर में देखें तो यह पांच ऑप्सन यह हो कि पचास हो गई हैं तो बिल्कुल पचास हो जाएंगे और यह बविस्य में इठ्वान जिल्ले बनते हैं और जिल्ले की वह जो राम लोभाय समित्य उसका गारिकार प्रड़ा है और यदि इठ्वान बन गए तो इठ्वान वो हर जिल्ले में डाइट से रहे तो यह है आपका डाइट का प्रस्न जो जुरूर द्हान में रखेगा नेक्स देखिए कोवीड महामारी में लगे लोक आपका लोगडाउन लगा था उसमें बहुत सारे करेकरम चला गये थे स्माइल का करेकरम चला था शिक्ष्यावानी शिक्ष्यादर्शन बहुत सारे करें जो थे कि बच्चे की बढ़ा ही बादेत नाओ घर बेटी वह निमत्त बनी रहे तो उसके लिए रेडियो के शिक्ष्यादर्शन में आपको कंप्लीट अच्चे से करवा दिया है जरूर उसके जोट नोच बना लीजिएगा नुवा प्रसंद आर्टी अधिनियम 2009 का अध्याइच्यार किस्ते किस चितर से समंदित है केवल रीट पातर तक है आप दियारी कर रहे हैं तो उसमें आपक किस्त की दारा बहुत में तो यह आपका आर्टी दोजार नोगा प्रसंद यह भी हम अच्छे से कवार करें इस पेपर में एजुकेशन मनेजमेंट की नो ही प्रसंद पूचे गए तो आज के इस क्लास में इतना ही नो प्रसंदों में आपके कितने प्रसंद सही हुए वह लिखे और जिन्होंने अभी तक तैय नहीं किया कि अपन कैसे बढ़ाई को स्टार्ट करें तो यह कहूंगा कि सबसे पहले अपन एजुकेशनल स्नेरियों वाला फोर्शन स्टार्ट कर रहेगा है नो वीडियो में अवेलेबल करा चुका हूं वह आप बनाईए नोट्स को अगली चर्चा में हम जो एक पेपर और गया ग्रूप सी का पेपर 17 तारीक वला वह हम हल करेंगे और उसके बाद अपने क्लासे फिर से कंट्यूनियूर रखेंगे और जैसे थोड़ा और शोर हो जाएगा उसके बाद जो 2020 में जो रिजल्ट है था उसकी पेपर में एजु